हेलो फ्रेंड्स, आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ करवा चौथ के पूजा का जो सामान है उसको हम क्या करते हैं। बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, तो आज ये पूरा वीडियो देखना और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो अभी ये जो श्रृंगार का सामान है जो हम बायने के लिए रखते हैं, ये मैं रख देती हूँ। और अगर आपके सास को देना होता है तो आप अभी दे दें, और अगर रखना है तो आप रख सकते हैं, जब आप दे तभी दे सकते हैं। और ये सब चौकी में हटा दूँगी। ये श्रृंगार का सामान है जो मैं खुद के लिए रखा है, वो भी मैं रख दूँगी। अभी सुबह हटा रही हूँ अच्छा मुहूर्त देख के। आप टाइम ज़रूर देखें जब आप ये सब सामान हटाएं तो। तो जितने भी फल फ्रूट हैं वो हम बच्चों को दे देंगे यहाँ से हटा के। घर वाले भी हम सब खा सकते हैं। ये तो माँ करवा का प्रसाद है, तो ये सब अच्छे मुहूर्त में हटाते हैं। और अगर रविवार और मंगलवार हो तो उस दिन ये सामान हम नहीं हटाते हैं, अच्छा वार होता है उसी दिन हटाते हैं। तो ये सब सामान मैं ले रही हूँ। और जो थाली में जो सामान है ड्राई फ्रूट वगैरह वो हम बच्चों में बांट देंगे। और जो करवे के ऊपर जो हम पैसे रखते हैं वो भी हम बच्चों को दे देंगे। आप अगर आपके घर में बच्चे छोटे नहीं हो तो आप अपने ननंद के बच्चों को या कोई ब्राह्मणों के बच्चों को भी दे सकते हैं। तो ये जितना भी जो ड्राई फ्रूट है ये मैं बच्चों में बांट दूँगी। और एक करवा हमने चाँद भगवान को अर्घ देने के लिए यूज कर दिया और एक करवे में कच्चा दूध और जल भरा हुआ है, तो वो हम क्या करेंगे, आप पूरा वीडियो देखना। पीपल होता है ना हमारे आसपास, वहाँ हम ये जल उन पीपल में चढ़ा देंगे। और जो भी एक्स्ट्रा सामान होता है जो हम यूज कर लेते हैं और दोबारा पूजा में नहीं यूज होता है तो वो भी हम पीपल में रख देंगे। तो ये ड्राई फ्रूट मैंने रख दिए हैं जो बच्चे खा लेंगे। और ये जो कंकु है ये तो हम काम में ले लेंगे, इनमें कुछ भी नहीं होता है। ये जो चूड़ी है ये मेरे पहनने की है, कांच की है, तो ये मैं अपने पास रख दूँगी। जो हमारा सामान है वो हम अपने पास रख देंगे। और जो हम पूजा के लिए बोलते हैं ना कि सब आप सामान को क्या करेंगे, तो ये पूरा वीडियो देखना, आपको समझ में आ जाएगा।
तो ये मौली है, ये भी रख दूँगी, जो दोबारा हमारे पूजा में काम में ले सकते हैं। और ये जो भी सामान है एक तरफ रख दिया है और इस करवे में जो कच्चा दूध और जल है ये हम पीपल में डाल देंगे। इसमें जो चावल है खाली कर देंगे, जो हम चिड़िया को दे देंगे। और जो ये फूल और ये हैं ये भी हम अलग पूजा का सामान जो है अलग रखेंगे। और इसमें चांदी का सिक्का है जिसपे गणेश और लक्ष्मी जी का है फोटो बना हुआ। ये सामान मैंने अलग से ले लिया है। तो अभी हम घर से निकल रहे हैं पीपल की ओर। अगर आपके आसपास पीपल नहीं है तो आपके वहाँ पौधे होते हैं, उनमें भी डाल सकते हैं आप। तो अभी पीपल आ गया है और ये जो एक करवे में भरा हुआ था जल और कच्चा दूध वो मैं पीपल में डाल दूँगी। और ये इसमें भी है थोड़ा, ये भी डाल दूँगी। तो कुछ लोग करवे अपने पास रखते हैं इनको सजा के, और अगर आप ध्यान नहीं रख सकते हैं तो इन करवों को आप जल में विसर्जन कर सकते हैं। मैं कभी विसर्जन कर लेती हूँ और कभी अपने पास रखती हूँ, पर बच्चे रहने नहीं देते हैं तो इनको हम खंडित नहीं कर सकते। तो इसी तरीके से हम इसको विसर्जन कर सकते हैं। और मिट्टी के करवे एक बार ही काम आते हैं, तो इनको मैं जल में विसर्जन कर दूँगी बहते पानी में। और अगर आपके वहाँ बहता पानी नहीं है तो आप घर में रख सकते हैं। Thank you.